सो लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने देखा था Diablo army of the dead को समन करता है और सारे सारे काइमेरास के साथ साथ काइमेरा मेकर को भी खत्म कर देता है। देन उसकी मुलाकात होती है गॉडेस पीरो से। वो उसको एप्टन में आने के लिए कहती है। डियाब्लो अपनी फैमिली के साथ एप्टन के लिए निकल जाता है, जहाँ पे उसका एनकाउंटर होता है द ब्लू ड्रैगन माइत्रे से। माइत्रे से उसको पता चलता है कि पूरी पूरी ह्यूमैनिटी में उसके अलावा एक और रैंक नाइन मेज था और वो अभी से सिर्फ़ और सिर्फ़ 700 साल पहले ही एग्जिस्ट करता था। उसका नाम था जैनन। जब वो उसकी ग्रेव के पास जाता है, उसको दिखता है अपना एक artifact the seal of absolute immunity साथ ही साथ उसको जैनन की एक बुक भी दिखती है, जिसको कि वो अपने डार्क मैजिक का यूज़ करके अनसील कर देता है। अब आगे हम लोग देखते हैं मैत्रे को, जो कि काफ़ी ज़्यादा रो रही होती है। वो कहती है, उसने इस बुक में ये भी लिखा है कि वो मुझसे प्यार करता था, लेकिन उसने मुझसे ये सब चीज़ों का कभी भी ज़िक्र नहीं किया। डियाब्लो कहता है, जेनन मरा नहीं है, वो अभी भी तुम्हारे दिल में ज़िंदा है, वो अभी भी तब तक साँसें ले रहा है, जब तक तुम्हारी साँसें चल रही हैं। मैत्रे कहती है, मुझे लगा नहीं था कि तुम्हारे जैसा छोटा सा बच्चा इतनी बड़ी बड़ी बातें भी कर सकता है। डियाब्लो सोच रहा होता है, वो इस वजह से क्योंकि मैं कोई बच्चा नहीं हूँ। मैत्रे कहती है, मैं ये विश करती हूँ कि मैं टाइम में पीछे चली जाऊँ और वापस उसके साथ अपनी ज़िंदगी बिताऊं। वो उसको पेट करते हुए कहता है, देखो पूरी दुनिया यही विश करती है। मैत्रे उसके हाथ को पकड़ लेती है और कहती है, क्या तुम मुझे अपने डार्क ऑरा के बारे में कुछ बता सकते हो? क्या तुम सच में बस और बस एक Dark mage हो? डियाब्लो कहता है, वो तो बस एक सिंपल डार्क मैजिक स्पेल था। मैत्रे कहती है, क्या तुम मुझे बच्चा समझते हो? तुम्हें क्या लगता है, क्या मैंने उस सील को तोड़ने के लिए कभी भी डार्क मैजिक का यूज़ नहीं किया? डियाब्लो ये सुनकर चौंक जाता है, क्या क्या तुम डार्क मैजिक का यूज़ कर सकती हो? वो कहती है, नहीं, लेकिन मैं यहाँ पर कुछ लोगों को लाई थी जो कि डार्क मैजिक का यूज़ करना जानते थे, लेकिन वो भी इस सील को नहीं खोल पाए। डियाब्लो कहता है, ओ तो तुमने उनको भी किडनैप किया था। वो कहती है, नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है, मैंने उनसे सिर्फ़ और सिर्फ़ ये कहा था, तुम लोग या तो मर सकते हो या तो मेरी बात मान सकते हो, और उन सबने अपनी मर्ज़ी से सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरी बात मानना ही चुना। हाँ हालाँकि तुम ये कह सकते हो कि मैंने उनको धमकाया था, लेकिन फिर भी आज तक कोई भी Dark mage अपने मैजिक स्पेल का यूज़ करके उस बुक के सील को नहीं तोड़ पाया, लेकिन तुमने अपने अजीब से ऑरा की मदद से उसको खोल लिया, और तुम्हारा ऑरा मेरे प्यार के ऑरा से काफ़ी ज़्यादा सिमिलर था। मेरा मतलब है चैनन के ऑरा से। डियाब्लो सोच रहा होता है, मैं इस बार फालतू की कहानियाँ बना के यहाँ से नहीं निकल सकता, मुझे उसको सच्चाई बतानी ही होगी। वो कहता है, तो सुनो, मैं वो Dark mage हूँ जो कि चैनन की लेगेसी को शेयर करता है। वो कहती है, जैनन की सारी चीज़ें सिर्फ़ और सिर्फ़ यहीं पर ही बंद हैं और तुम यहाँ पर पहले कभी भी नहीं आए, तो फिर आखिरकार तुम उसकी लेगेसी को शेयर कैसे कर सकते हो? डियाब्लो कहता है, हाँ तुम सही हो, मुझे ये सब कुछ डायरेक्टली नहीं मिला, लेकिन मैं अपनी लाइफ में सिर्फ़ और सिर्फ़ उसी रास्ते में चला जिसमें आज से पहले जैनन चला करता था, और इसी वजह से मैं इस चीज़ को कह सकता हूँ कि मैं उसकी लेगेसी को शेयर करता हूँ। मैत्री ज़मीन में बैठ जाती है। वो कहता है, क्या हुआ? मैत्री कहती है, तो क्या तुम भी Twelve Gods के खिलाफ हो? वो कहता है, क्या जैनन ने भी तुमसे ये कहा था कि वो गॉड्स के खिलाफ है? वो कहती है, उसने मुझसे ये चीज़ डायरेक्टली तो नहीं कही, लेकिन मैं उसके नेचर से ये चीज़ को सेंस तो ज़रूर कर सकती हूँ। वो Twelve Gods से और ड्रैगन से नफरत करता था, और अगर तुम भी उसके सेम पाथ में चल रहे हो तो शायद से तुम भी। डियाब्लो कहता है, हम्म, तुमने सही कहा।
मैं Twelve Gods से लड़ना चाहता हूँ। मैत्रे कहती है, लेकिन ये मिशन बिल्कुल इम्पॉसिबल है। हालाँकि मुझे पता है कि तुम बहुत ज़्यादा पावरफुल हो और तुम अपने फ्यूचर में ड्रैगन जितने पावरफुल भी हो सकते हो, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही गॉड अगर चाहे तो वो पूरी पूरी ड्रैगन क्लैन से अकेले ही लड़ सकता है। और यहाँ पे बारह गॉड्स हैं, इसीलिए तुम्हें ये चीज़ छोड़ देनी चाहिए और एक नॉर्मल ह्यूमन लाइफ जीनी चाहिए। हार मान जाओ। डियाब्लो कहता है, आज से कई हज़ार साल पहले एक ऐसा इंसान भी था जो कि अकेले ही दम पर बारह गॉड से लड़ने चला गया था और जैसे जैसे वो अपने मिशन में आगे बढ़ा वैसे वैसे उसके साथ में और भी लोग जुड़ते चले गए। बट उनमें से काफ़ी लोगों ने उसको धोखा दे दिया और जो बचे वो मारे गए। वो अपनी बात कर रहा होता है। वो बताता है, फिर फाइट के आखिरी में वो इंसान Twelve Gods से हार गया और सभी गॉड्स ने मिलकर उसको हमेशा हमेशा के लिए इम्प्रिजन कर दिया। लेकिन उसने फिर भी हार नहीं मानी। वो फिर भी यही कहता रहता था कि वो वापस ज़रूर आएगा और इसी वजह से मैं भी हार नहीं मान सकता। मैत्री उसकी बात सुनकर काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हो जाती है और कहती है, तुम जैनन और वो जिसके बारे में तुम बात कर रहे थे, यहाँ तक कि मैं भी, हम सभी एक ही बात में चल रहे हैं और हम लोग तब तक हार नहीं मानेंगे जब तक हम लोग बारह के बारह गॉड्स को खत्म नहीं कर देते। मेरे पीछे आओ। हम लोग देखते हैं वो जनन की ग्रेव के पास चली जाती है और उसके ब्रेसलेट को उठा लेती है। वो कहती है, अगर मैं तुम्हें ये दे दूँ तो शायद से जनन को बुरा नहीं लगेगा। डियाब्लो कहता है, क्या मैं सच में ये रख सकता हूँ? वो कहती है हाँ जल्दी से इसको अपने पास रख लो, इससे पहले कि मैं अपना मन चेंज कर लूँ। वो अपने ब्रेसलेट को पहन लेता है और कहता है thank you so much मैं इसका अच्छे से ख्याल रखूँगा। वो सोच रहा होता है, तुम्हें इतने हज़ार सालों बाद वापस से पहनकर बहुत अच्छा लग रहा है, मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा मिस किया। मैत्री कहती है, तुम्हें अपनी जर्नी में जब भी मेरी ज़रूरत पड़े तो मुझे याद कर लेना, मैं तुम्हारी जर्नी के आखिरी तक तुम्हारा साथ दूँगी। देन वो वहाँ पर एक पोर्टल को खोलती है और जिमी को उसके अंदर ढकेल देती है और कहती है, अब तुम्हारी वापस जाने की बारी आ गई है। हम लोग देखते हैं जिमी वहाँ से जा चुका होता है। मैत्री वापस से जनन की ग्रेव के पास पहुँच जाती है। वो कहती है, जनन, तुम्हारा सपना अभी तक ज़िंदा है। हम लोग देखते हैं लार्स को, जो कि जिमी को ढूंढ रहा होता है और वो एक चीज़ नोटिस करता है कि यहाँ पर बारिश बंद हो चुकी है और हम लोग समझ ही गए हैं कि बारिश क्यों बंद हो गई। उसका कारण सिर्फ़ और सिर्फ़ मैत्री की उदासी से था, क्योंकि बारिश सिर्फ़ और सिर्फ़ मैत्री की उदासी की वजह से होती थी। लेकिन अब डियाब्लो ने उसके अंदर वापस एक होप जगा दी है। लार्स के पास जिमी आ जाता है और कहता है, आखिर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? हम लोग देखते हैं वो हवा में होता है। लार्स भी उसको हवा में देखकर चौंक जाता है। देन वो लार्स के साथ वापस चला जाता है और वो जैसे अपनी मॉम के सामने आता है, वो उसको काफ़ी ज़ोर से गले से लगा लेती है। बाकी सब लोग भी खुश होते हैं कि जिमी वापस आ चुका है। सारे सारे नाइट्स लार्स के लिए तालियाँ बजा रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, हम लोग आपका एहसान हमेशा हमेशा के लिए याद रखेंगे। लार्स कहता है, सच बताओ तो मैंने कुछ भी नहीं किया है। कोई भी उसकी बात नहीं मान रहा होता। वो कहता है, मैं सच बोल रहा हूँ, मैंने कुछ भी नहीं किया है। देन हम लोगों को दिखाया जाता है किंगडम ऑफ़ सेल्डम के नेस्मन स्टेट का सीन, जहाँ पर कुछ लोग एक लड़के से एक चूहे को पकड़ने के लिए कह रहे होते हैं, लेकिन वो लड़की उसको नहीं पकड़ पाती और उस चूहे ने एक ज़ॉम्बी पाउडर खा लिया होता है, जिसकी वजह से वो उसको बहुत ज़्यादा परेशान करता है। हम लोग देखते हैं थोड़ी देर बाद वही लड़की एक जगह पर साफ़ सफ़ाई कर रही होती है, जहाँ पर कुछ लोग उसी के सामने उसका मज़ाक उड़ा रहे होते हैं। वो कहते हैं, आखिर ये हमारे कॉलेज में कर ही क्या रही है?
इसको तो यहाँ से निकाल देना चाहिए था, मुझे तो इसको देखकर उल्टी आ जाती है, जिसकी वजह से उस लड़के को काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा होता है। तभी उसके पास एक और लड़की आती है, जो कि उसकी तरफ़ कुछ पेपर्स फेंक देती है और कहती है, इसमें वो सारे इंग्रेडिएंट्स लिखे हैं, जो कि हमारे एक्सपेरिमेंट को पूरे करने के लिए चाहिए और तुम्हारी वजह से हम लोगों को ये वापस इकट्ठा करने पड़ेंगे। तो इसलिए इन्हें सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम ही लाओगी, क्योंकि ये सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारी ही गलती है। वो कहती है, ठीक है, मैं ये ले आऊँगी। वो बहुत ज़्यादा निराश होती है और वहाँ से निकल जाती है। सब लोग अभी भी बस और बस उसकी बुराई कर रहे होते हैं। इससे अच्छा तो माउस रैट होता है। इसे तो चुल्लू भर पानी में डूब कर मर जाना चाहिए। इसके पास तो सेल्फ एस्टीम है ही नहीं। वो लड़की के लोगों की बातों का काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा होता है। इसी वजह से वो रो रही होती है। देन तभी सीन चेंज होता है। एंड हम लोगों को दिखाया जाता है इस जगह के राजा पियोर का मेंशन, जहाँ पर जिमी लोग आ चुके होते हैं और वहाँ का राजा उनकी खातिरदारी करा रहा होता है और उन सभी सभी लोगों को खाना काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। वो बस और बस यही कह रहे होते हैं कि इससे अच्छा खाना मैंने कभी भी नहीं खाया। जिमी की मॉम कहती है, मुझे आपकी मेहमान नवाजी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी, इसीलिए thank you very much. Pure कहता है, नहीं नहीं, मैं ग्रेट बैले हाउस होल्ड की, मैं ग्रेट बैले हाउस होल्ड की डॉटर के लिए इतना तो कर ही सकता हूँ। देन कुछ टाइम बीत जाता है। हम लोग देखते हैं जिमी को, जो कि वापस से डियाब्लो के गेटअप में आ चुका होता है। वो यहाँ की जगह को एक्सप्लोर करने के लिए निकला होता है एंड वो कह रहा होता है, यहाँ आसपास तो कुछ भी इंटरेस्टिंग नहीं है, ऐसा लगता है मुझे वापस चले जाना चाहिए, इससे पहले कि रिकी वापस मुझे देख ले और मेरे ऊपर हज़ारों सवाल फेंक के मार दे, क्योंकि जब मैं यहाँ पर आ रहा था तब वो मुझे मिला था और फालतू के काफ़ी ज़्यादा सवाल पूछ रहा था। तभी डियाब्लो अपने पास से ब्लैक को आज़ाद कर देता है, क्योंकि ब्लैक भी काफ़ी टाइम से उड़ा नहीं था। हम लोग देखते हैं उसके थोड़ी दूर पर दो लोग खड़े होते हैं, उनकी नज़र डियाब्लो की ब्रेसलेट पे होती है। वो कह रहे होते हैं, ये तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल मैजिकल आर्टिफैक्ट लगता है, आखिर ये बच्चा इतना महँगा आर्टिफैक्ट लेकर यहाँ पर घूम क्यों रहा है? दूसरा बंदा कहता है, शायद से ये कोई नोबल होगा और इसके पेरेंट्स ने उसको वो गिफ्ट के तौर पर दिया होगा। वैसे तुम्हें क्या लगता है हमारे डायरेक्टर को ये आर्टिफैक्ट कितना ज़्यादा पसंद आएगा? वो लोग उसको लेने के लिए आगे बढ़ने लगते हैं। तभी ब्लैक डियाब्लो को इशारे करने लगता है। डियाब्लो कहता है, हाँ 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 मुझे पता है, दो बेवकूफ़ मेरा पीछा कर रहे हैं, लेकिन मेरे पास कुछ करने के लिए नहीं है और मैं बहुत ज़्यादा बोर हो रहा हूँ, इसी वजह से चलो देखते हैं कि वो लोग क्या करेंगे। देन वो एक गली में मुड़ जाता है, उसके पीछे वो लोग भी आ जाते हैं, बट वो उनको कहीं भी नहीं दिखता क्योंकि वो एक काफ़ी ऊँची बिल्डिंग के ऊपर चढ़ चुका होता है। डियाब्लो उनके मज़े लेने की पूरी तरीके से तैयार हो जाता है, बट तभी अचानक से उसके पीछे एक पोर्टल खुलता है और उसके अंदर से दो हाथ निकलते हैं जो कि डियाब्लो को उसी पोर्टल के अंदर खींच लेते हैं। हम लोग देखते हैं ये होती वही लड़की जिसको कि हम लोगों ने थोड़ी देर पहले देखा था। डियाब्लो उसको अपने से दूर ढकेल देता है एंड कहता है, आखिर तुम्हारी मेरे बीच में पड़ने की हिम्मत कैसे हुई? वो एक छोटे से अटैक को भी तैयार कर लेता है। वो कहती है, मुझे माफ़ कर दो, मेरी बात तो सुनो। डियाब्लो कहता है, आखिर मुझे तुम्हारी बात क्यों सुननी चाहिए? वो अपने छोटे से अटैक को उसके ऊपर फायर कर देता है, बट जब उसका अटैक उसके कनेक्ट होता है तब उसको देखता है कि वो लड़की भी डार्क माना का यूज़ कर रही होती है, जिसकी वजह से वो अपने अटैक को रोक देता है। वो उसे कहता है, ओ तो ऐसा लगता है कि तुम भी डार्क मैजिक यूज़र हो। तो मुझे बताओ कि तुमने अचानक से मेरे ऊपर अटैक क्यों किया? वो लड़की वापस रोने लगती है और कहती है, तुम बहुत ज़्यादा बुरे हो। मैंने तुम्हारे ऊपर किसी भी तरीके का अटैक नहीं किया। मैं तो सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारी मदद करना चाह रही थी। अगर मैं तुम्हारी मदद नहीं करती तो वो डार्क मेजेस तुम्हें पकड़ लेते और तुम्हारे ऊपर एक्सपेरिमेंट करने लगते। वो और ज़ोर ज़ोर से रोने लगती है। मैंने एक तो तुम्हारी मदद की, ऊपर से तुम मेरे साथ ऐसा बर्ताव कर रहे हो। मेरे से सब लोग बुरा बर्ताव ही करते हैं। वो कहीं से एक फांसी फंता भी ले आती है और कहती है, कोई मेरे से अच्छे से बात नहीं करता, मुझे तो मर जाना चाहिए। डियाब्लो कहता है, तुम अपनी नाटकबाजी बंद करो और मुझे सब कुछ अच्छे से एक्सप्लेन करो। वो उसको बताती है कि जो दो डार्क मेजेस तुम्हारे पीछे पड़े थे, वो उसी के ही क्लासमेट थे और मैंने स्कूल से एक डार्क पोर्टल के स्पेल चुराया था और उसका ही यूज़ करके मैंने तुम्हारी जान बचाई। और अगर मैं तुम्हें नहीं बचाती तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगता, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि तुम्हारे जैसे बच्चे के ऊपर कोई भी तरीके का एक्सपेरिमेंट हो। हालाँकि तुम्हें देखने से ऐसा लगता नहीं है कि तुम कोई बच्चे हो। डियाब्लो कहता है, एक सेकंड एक सेकंड, तुम भी तो एक डार्क मेज हो। तो इसका मतलब ये हुआ कि उनके एक्सपेरिमेंट में तुम भी शामिल थी और तुमने सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरी जान बचा ली, जिसकी वजह से तुम इनोसेंट होने का नाटक कर रही हो। वो कहती है, नहीं, तुम्हें कुछ भी नहीं पता है, मैं डार्क मेज नहीं बनना चाहती थी। डियाब्लो कहता है, तुम सिर्फ़ और सिर्फ़ एक्सक्यूज ही दे रही हो, तुम उन लोगों से अलग नहीं हो। वो कहती है, नहीं नहीं, तुम बिल्कुल गलत हो, मैं क्रिएचर्स को हार्म नहीं पहुंचाना चाहती। तुम्हें पता भी है कि जब मैं किसी क्रिएचर को हार्म करती हूँ तो मुझे अंदर से कितना ज़्यादा बुरा लगता है। डियाब्लो वहाँ से निकलने लगता है और कहता है, ठीक है, मुझे जितना जाना तो मैंने जान लिया, अब तुम्हारी ज़्यादा बकवास सुनने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है। वो लड़की भी वहाँ से निकलने लगती है, बट वो अचानक से किसी इनविजिबल चीज़ से टकराती है और ज़मीन पर बैठ जाती है। डियाब्लो कहता है, ओ, मैं तुम्हें बताना भूल गया था, वहाँ पर मैंने एक इनविजिबल वॉल बनाई थी, क्योंकि मेरे पास तुमसे पूछने के लिए कुछ और क्वेश्चंस भी बाकी हैं। देन तभी सीन चेंज होता है। हम लोगों को दिखाया जाता है बेना के स्कूल का प्रिंसिपल। हाँ, उस लड़की का नाम बेना है। वो अपने दो मेजर से पूछता है, क्या उसने बेना को देखा? वो कहते हैं, नहीं। डायरेक्टर सोच रहा होता है, आखिर वो कहाँ चली गई? एंड डायरेक्टर का नेम होता है गैब। सीन शिफ्ट होता है डियाब्लो पे। बेना ने डियाब्लो को अपनी पूरी कहानी बता दी होती है कि वो जिस जगह पर रहती है वो जगह कैसी है। डियाब्लो कहता है, तो फिर आखिर तुम उन लोगों का साथ ही क्यों दे रही हो? वो कहती है, क्योंकि मैं उनके साथ दस साल से रह रही हूँ, इसलिए ना चाहते हुए भी मेरा उनसे लगाव हो गया है। डियाब्लो कहता है, अगर ऐसी ही बात है तो तुमने मेरे पास कोई भी चारा नहीं छोड़ा है। बेना उसका डार्क माना देखकर चौंक जाती है। उसको समझ में नहीं आ रहा होता कि डियाब्लो के डार्क माना में से किसी भी तरीके की डिस्टर्बिंग वाइब्स क्यों नहीं आ रही हैं। उसके माना को सेंस करके ऐसा लग ही नहीं रहा होता कि वो कोई ईविल माना है और वो किसी भी डार्क मैजिक से कनेक्टेड है। आखिरकार ऐसा माना एग्जिस्ट कैसे कर सकता है? डियाब्लो अपना हाथ उसके सर के पास ले आता है और कहता है, तुम आखिरी बार सोच लो, क्या तुम सच में ये करना चाहती हो? क्योंकि अगर मैं एक बार तुम्हारे दिमाग में घुस गया तो पीछे हटने का कोई भी रास्ता नहीं है। वो उसके हाथ को पकड़ लेती है और कहती है, आखिर तुम्हारा माना ऐसा क्यों है? मुझे जानना है। वो डियाब्लो से रोते हुए कहती है, प्लीज़ मेरे टीचर बन जाइए। डियाब्लो भी लाइक, क्या मैं नहीं बन रहा? वो वहाँ से निकलने लगता है, बट बेना उसके पैरों में पड़ जाती है। वो रोते हुए कहती है, प्लीज़ मेरे टीचर बन जाइए।
मैंने अपने पेरेंट्स को दस साल पहले ही खो दिया था और तभी से ही मुझे Dark mage बनने के लिए फोर्स किया गया। मैं किसी भी क्रिएचर की जान नहीं लेना चाहती। इसी वजह से मेरे सारे सारे कलीग्स मेरा मज़ाक उड़ाते हैं। मेरे पास अभी भी इतना करेज नहीं आया है कि मैं यहाँ से भाग पाऊँ। मुझे पता है मैं कायर हूँ, लेकिन मैं अब बदलना चाहती हूँ। डियाब्लो कहता है तो फिर आखिरकार मैं क्या कर सकता हूँ? तुम मुझे अपना टीचर क्यों बना रही हो? बेना कहती है, तुम्हारा डार्क माना, तुम्हारे डार्क माना को देखकर ऐसा लगता है कि ये किसी भी तरीके की सफरिंग से नहीं आया है। मुझे ऐसी पावर चाहिए। डियाब्लो कहता है, तुम्हें अभी इन सब चीज़ों के बारे में कुछ भी नहीं पता है। और हाँ मैं तुम्हारा टीचर नहीं बन सकता हूँ। देन वो वहाँ से चला जाता है। हम लोग देखते हैं वो एक बिल्डिंग के ऊपर खड़ा होता है और अपनी पास्ट लाइफ के बारे में सोच रहा होता है। वो अपने पास्ट लाइफ के स्टूडेंट के बारे में याद कर रहा होता है, जहाँ पर उसके काफ़ी सारे स्टूडेंट ने उसको बिट्रे कर दिया था। वो सोच रहा होता है, जहाँ तक मैंने बेना की मेमोरी को देखा है, उसके इंस्टीट्यूट में सिर्फ़ और सिर्फ़ बीस लोग हैं और उसके एक डायरेक्टर है, जिसका नाम है गैब और उसकी स्पेशलिटी है कर्स। हम्म अब मैं देखना चाहता हूँ कि इतने सारे सालों में ह्यूमन रेस ने क्या क्या अचीवमेंट की है। देन तभी सीन चेंज होता है। हम लोग देखते हैं तो डार्क मेजेस को, जो कि एक ह्यूमन बीइंग के ऊपर किसी तरीके का एक्सपेरिमेंट कर रहे होते हैं और उसको तड़पता हुआ देखकर उनको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रहा होता है। वो लोग आपस में बात कर रहे होते हैं। हम लोग देखते हैं वहाँ पर डियाब्लो भी होता है, जो कि इनविजिबल होकर उनकी बातें सुन रहा होता है। वहाँ पर जितने लोग भी होते हैं, वो सारे सारे इमोशनलेस होते हैं और काफ़ी ज़्यादा इविल बातें कर रहे होते हैं। उनको किसी की भी जान की फ़िक्र नहीं होती। डियाब्लो सोच रहा होता है हम्म मुझे ये देखकर काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा है कि लोग इस एरा में डार्क मैजिक इस तरीके से यूज़ कर रहे हैं, लेकिन मैं उनको पूरी तरीके से गलत भी नहीं ठहरा सकता, क्योंकि जब मैं Twelve Gods से फाइट कर रहा था तो उसके रास्ते में काफ़ी सारे निर्दोष लोग भी मारे गए थे। लेकिन मेरे डार्क मैजिक को क्रिएट करने का एक पर्पस था, जो कि था Twelve Gods को खत्म करना। इसीलिए इंसानियत को बचाने के लिए मुझे सारे सारे पाप अपने ही कंधे पर उठाने पड़े और मुझे एक कांटों का ताज पहनना पड़ा। लेकिन ये सब के सब लोग बिना किसी मतलब के ही लोगों को सेक्रीफाइस कर रहे हैं। मैंने जो बीज बोए थे, वो एक बबूल के पेड़ का रूप ले चुके हैं। ब्लैक, तुम्हें क्या लगता है? मुझे अब ये सब चीज़ें कैसे सुधारनी चाहिए? मुझे अब अपनी गलतियाँ सुधारनी पड़ेंगी। हम लोग देखते हैं बेना को, जो कि डियाब्लो के बारे में सोच रही होती है कि वो अचानक से कहाँ गायब हो गया। तभी कोई लड़की आकर उसकी चोटी पकड़ कर खींचने लगती है। वो उसको काफ़ी ज़्यादा बुली करने लगती है और कहती है, मैंने तुम्हें कुछ काम दिया था, क्या तुमने उसको पूरा किया? बेना कहती है, मुझे माफ़ करना, लेकिन मैं उसके बारे में भूल गई थी। वो कहती है, क्या तुम उसके बारे में भूल गई? अब मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें मज़ा चखाने का वक्त आ ही चुका है। वो उसको ज़मीन पर पटक देती है। बेना कहती है, तुम मेरे साथ ऐसा क्यों कर रही हो? वो लड़की कहती है, तुम सिर्फ़ और सिर्फ़ कचड़ा हो और मैं कचड़े को डस्टबिन में ही डाल रही हूँ। तुमने मेरी आज्ञा का पालन न करके बहुत बड़ी गलती कर दी है। बेना कह रही होती है, मुझे माफ़ कर दो। वो लड़की कहती है, नहीं, अब तुम्हें माफ़ी नहीं मिलेगी। वो उसके ऊपर पेन एम्पलीफिकेशन स्पेल का यूज़ करती है, बट इससे पहले कि वो उसके ऊपर अटैक फेंक पाती, वहाँ पर कोई आ जाता है। एंड हम लोग देखते हैं ये होता है डियाब्लो। वो बेना से कहता है, क्या तुम इस बेवकूफ़ से डर रही हो? तभी वो उसके ऊपर एक स्पेल का यूज़ करता है, अवेकन, और वो उसको भड़काने लगता है। कब तक? आखिरकार तुम कब तक ये सब सहोगी? डिसीज़न लेने का वक्त आ गया है। वो लड़की कहती है, देखो मुझे नहीं पता कि तुम कौन हो, लेकिन तुम हम दोनों के बीच में आ रहे हो तो मैं तुम्हें खत्म कर दूँगी। वो उसके ऊपर एक स्पेल को फायर करते हुए कहती है, अब मरो।
हम लोग देखते हैं बेना को, जो कि काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ गई होती है। वो कहती है, अब मैं इस घटिया जगह में और ज़्यादा देर तक नहीं रहूँगी। अब मैं बदलना चाहती हूँ। डियाब्लो भी एक बारी उसको देखकर हैरान हो जाता है। बेना उस लड़की के अटैक को नलीफाई कर देती है। वो लड़की वापस एक स्पेल को क्रिएट करने लगती है। डियाब्लो कहता है, बेना, तुम अपने मंजिल की तरफ़ अपना पहला कदम बढ़ा चुकी हो। तभी उस लड़की की मैजिक को गायब कर देता है और बेना से कहता है, देखो, पहला कदम काफ़ी ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन उसके बाद हमारा रास्ता काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता है। वो लड़की काफ़ी ज़्यादा डर जाती है एंड कहती है, आखिरकार तुम हो कौन और तुम्हारा माना इतना ज़्यादा अजीब क्यों है? तभी डियाब्लो उस लड़की के ऊपर एक स्पेल का यूज़ करता है, इरेजर। देखते ही देखते वो लड़की वहाँ से गायब हो जाती है। इसके अटैक को देखकर बिल्कुल ऐसा लग रहा होता है जैसे ड्रैगन बॉल सीरीज़ में बीरस हाकाई का यूज़ करता है। हम लोग देखते हैं डायरेक्टर को, जो कि कहता है, आखिरकार बेना अवेकन हो ही गई। मुझे उसकी वेलकायरी वाली पावर यहाँ तक सेंस हो रही है। पहले तो मुझे उसको देखकर ऐसा लगता था कि वो कभी भी अवेकन नहीं होगी और उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ़ वही इन्वायरमेंट था जो कि मैंने उसका इस्तेमाल करने के लिए बनाया था। और अब मुझे इस घटिया जगह की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब मैं एक वलकायरी को अपनी उंगलियों पर नचा सकता हूँ। हम लोग देखते हैं डियाब्लो को, जो कि कहता है, तुमने अच्छा काम किया, लेकिन मैंने ऐसे वलकायरी नहीं देखी जो कि इतनी जल्दी डर जाती हो। वेलकायरीज फेरीज का एक ऐसा ट्राइब था जो कि Twelve Gods का सामना करने के लिए खड़ा हुआ था। हालाँकि वो उस फाइट को नहीं जीत सके और जो भी कुछ बची कुछ फेरीज बची वो कहीं जाकर छुप गई। हम लोग देखते हैं बेना को, जो कि डियाब्लो को देखकर सिर्फ़ और सिर्फ़ इसी वजह से डर रही होती है, क्योंकि डियाब्लो उसको घूर रहा था। डियाब्लो सोच रहा होता है वलकायरीज असलियत में इतनी आसानी से नहीं डरती, वो अपने गुस्से और निडरता के लिए फ़ेमस थी, लेकिन शायद से ये काम है गैब का, जिसने कि बेना को ऐसा बना दिया है ताकि वो सही टाइम आने पे इसका इस्तेमाल कर सके। तभी वहाँ पर एक सायरन बजता है। बेना कहती है, शायद से उन लोगों को आपके बारे में पता चल गया है। डियाब्लो कहता है, मेरा नाम जिमी है और वो लोग मेरे पीछे नहीं आ रहे हैं, वो लोग आ रहे हैं तुम्हें पकड़ने। बेना कहती है, आखिरकार डायरेक्टर ऐसा क्यों कर रहे हैं? डायरेक्टर बेना को पकड़ने के लिए सभी लोगों को भेज देता है। डियाब्लो से कहता है, तो तुम मुझे अब बताओ कि तुम क्या करना चाहती हो। बेना कहती है, अब मैं वो पहली वाली बेना नहीं रही। डियाब्लो कहता है, बहुत बढ़िया, यही तो मैं तुमसे सुनना चाहता था। देखो, मैंने कहा था कि पहला कदम ही बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन उसके बाद हम लोगों की मंजिल काफ़ी पास आती चली जाती है। देखते ही देखते वहाँ पे पूरी एकेडमिक लोग आ जाते हैं। वो सारे सारे लोग बेना के ऊपर हमला करने वाले होते हैं, बट तभी डियाब्लो उनके ऊपर एक स्पेल का यूज़ करता है और कहता है, ये सभी के सभी लोग ब्रेन वॉश्ड हैं। बेना कहती है, आखिर तुम्हारा मतलब क्या है? वो बताता है, इन लोगों को पूरे तरीके से ब्रेन वॉश कर दिया गया है। ये लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ डायरेक्टर के स्लेव्स हैं, इनका खुद का दिमाग नहीं है। डायरेक्टर इनको जो भी ऑर्डर देगा ये बस और बस उसी को ही फॉलो करेंगे। हम लोग देखते हैं उसके स्पेल की वजह से सारे सारे लोग ही एक बारी में ही मर जाते हैं। बेना कहती है, तो क्या इसका मतलब वही है जो मैं समझ रही हूँ? डियाब्लो कहता है, हाँ तुम बिल्कुल सही हो, तुम्हारे साथ ये लोग जो भी कर रहे थे वो असलियत में डायरेक्टर इन लोगों से करवा रहा था। हम लोग देखते हैं वहाँ पर और भी लोग आ गए होते हैं जो कि डियाब्लो के ऊपर काफ़ी अलग अलग तरीके के कर्स का यूज़ करते हैं, जैसे curse of headache, curse of paralysis और कर्स ऑफ़ स्नीजिंग। बट डियाब्लो उनके ऊपर कर्स रिफ्लेक्शन का यूज़ करता है, जिसकी वजह से उनके कर्स ही उन्हीं के ऊपर भारी पड़ जाते हैं। डियाब्लो कहता है, अब यहाँ से चलने का टाइम आ चुका है। बेना को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है, वो वहाँ पर बस गुस्से में चिल्ला रही होती है। डियाब्लो कहता है, अगर तुम्हें उनके ऊपर इतना ही ज़्यादा गुस्सा आ रहा है तो तुम उनसे बदला क्यों नहीं ले लेती? देन वो उसको काफ़ी सारे लोगों के बीच में ही फेंक देता है। वो रोते हुए कहती है, लेकिन मुझे तो पता भी नहीं है कि लड़ते कैसे हैं। तभी उसके पास एक बंदा आ जाता है, जो कि उसके ऊपर कर्स ऑफ़ फिचिंग का यूज़ करता है। बट बैना अपने आप से बिना कुछ करे ही उसको टॉर्च कर लेती है, जिसकी वजह से वो खुद भी हैरान होती है। तभी उसके पीछे एक और बंदा आ जाता है, जिससे कि बेना डर जाती है और उस बंदे को उठा के पटक देती है। वो खुद ही बहुत ज़्यादा हैरान होती है कि आखिरकार उसके अंदर इतनी ज़्यादा पावर कैसे आ गई। डियाब्लो कहता है, ये सब पावर तुम्हारी ही है, बस और बस अपने ऊपर भरोसा रखो। तभी एक बंदा बेना के ऊपर अटैक कर देता है, कर्स ऑफ़ ब्लाइंडनेस। बट बेना की बॉडी अपने मन से हवा में उछल जाती है। देन वो एक बंदे की कस की किक मार देती है। उसको देखकर ऐसा लग रहा होता है कि उसकी बॉडी कोई और ही कंट्रोल कर रहा है। डियाब्लो बाकी बंदों से कहता है, उधर देखो तुम्हारे दोस्त की कैसे धुनाई हो रही है। तो अब तुम लोग क्या करने वाले हो? जो भी हो, तुम लोग मेरे ही बीच का नतीजा हो और तुम उन कीड़ों के तरीके हो जो कि अच्छी खासी फ़सल को खाकर बिल्कुल खराब कर देते हैं। ब्लैक, इन सभी कमजोरों को मार्क कर दो। वो सभी को मार्क कर देता है। डियाब्लो कहता है, अब इनको कुचलने का समय आ गया है। वॉयलेट स्पाइक्स। तभी वहाँ पर डार्क मैजिक के काफ़ी सारे कांटे आते हैं और एक ही झटके में उन सभी सभी लोगों को खत्म कर देते हैं। तभी वहाँ पर यहाँ का डायरेक्टर गैब आ जाता है, जो कि डियाब्लो को देखकर कहता है, मैं हूँ यहाँ का ओनर और तुमसे मिलकर अच्छा लगा। वो डियाब्लो से कहता है, तुम्हारी पावर्स को देखकर ऐसा लगता है कि तुम अभी अपने ट्रू फॉर्म में नहीं हो, या तो तुम्हारे ऊपर किसी तरीके की कंडीशन लगाई गई है। डियाब्लो कहता है, तुम्हारे दोनों ही अजम्पशंस गलत हैं। गैब कहता है, ओ तुम मेरे ख्याल से इस टाइम तुम सिर्फ़ और सिर्फ़ एक कैरेक्टर को ही प्ले कर रहे हो, तुम्हारे पास काफ़ी ज़्यादा पावर है, इसी वजह से मैं तुम्हें कुछ ऑफ़र करना चाहता हूँ। डियाब्लो कहता है, आखिर तुम मेरे लिए क्या कर सकते हो? वो बंदा कहता है, देखो तुम्हें पता ही है कि मेरे पास एक प्लान है जिस पर मैं बहुत लंबे समय से वर्क कर रहा हूँ और अब मुझे अपने सब्र का फल मिलने ही वाला है, जिसकी मदद से मैं पूरे पूरे किंगडम पे राज कर सकता हूँ। डियाब्लो बेना की ओर देखते हुए कहता है, ओ मैं समझ गया। गैब कहता है, मैं तुम्हें अभी नहीं बता सकता क्योंकि तुमने अभी अपना डिसीज़न मुझे नहीं बताया है। डियाब्लो सोच रहा होता है, इस बेवकूफ़ को लगता क्या है, मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही किंगडम पे राज करने के लिए इसका साथ दे दूँगा, ये मुझे कितना ज़्यादा अंडर एस्टिमेट कर रहा है। वो उसे कहता है, मैं रिफ्यूज करता हूँ। गैब कहता है, ओ ऐसी बात है। बेना डायरेक्टर से कहती है, आखिर आपने इन लोगों को मुझे लेने के लिए क्यों भेजा था? गैब कहता है, क्यों? हाँ इसलिए क्योंकि मैं तुम्हारी पावर को हासिल करना चाहता हूँ। क्या तुम्हें आइडिया भी है कि मैंने इस वक्त का कितने लंबे समय से इंतज़ार किया था? मैंने तुम्हारे नेचर को बदलने के लिए कितनी ज़्यादा कोशिशें की ताकि मैं तुम्हारा इस्तेमाल कर सकूँ। मैंने ये फैसिलिटी सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारे लिए क्रिएट की। बेना को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। वो कहती है, मुझे जितनी बार भी लोगों ने बुली किया, मुझे बस और बस एक बार की खुशी होती थी कि आप मेरा साथ देते थे, लेकिन अब मैं समझ गई हूँ कि जब वो लोग मुझे बुली करते थे तो आप उनको रोकते क्यों नहीं थे। गैब कहता है, अब मुझे सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम्हारे डार्क ऑरा में लाइफ भरनी है, फिर मेरा मकसद पूरा हो जाएगा। तभी डियाब्लो वहाँ पर आ जाता है और उसके आते ही बेना का ऑरा पूरी तरीके से गायब हो जाता है, साथ ही साथ वो बेहोश भी हो जाती है। डियाब्लो कहता है, हम्म मुझे माफ़ कर देना, लेकिन मैंने तुम्हारे सारे किए कराए में पानी फेर दिया है क्योंकि मैंने इसका सारा सारा डार्क ऑरा गायब कर दिया। गैब कहता है, तुम क्या बकवास कर रहे हो, ये करना इतना भी आसान काम नहीं है। डियाब्लो कहता है, अरे यार तुम तो बिल्कुल गलत हो, ये तो मेरे लिए बिल्कुल हलवा खाने जैसा था।
लेकिन हाँ ये तुम्हारे लिए काफ़ी बड़ी बात हो सकती है। पता है क्यों? क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा नाकारा हो। तुम कचड़े से भी कई ज़्यादा गए गुजरे हो, जो कि कभी भी रैंक सेवन मेस नहीं बन सकता। चाहे वो जितने भी कोशिश कर ले। गैब बहुत ही ज़्यादा गुस्से में आ जाता और कहता है, मैंने बहुत ज़्यादा मेहनत करके कर्स में मास्टरी हासिल की, जिसकी वजह से मुझे मास्टर ऑफ़ कर्सेस भी कहा जाता है। लेकिन उसके बाद भी मैं किसी भी तरीके से रैंक सेवन मेस नहीं बन पाया। और अब तुमने मेरी दुखती नस पे हाथ रख दिया है तो मैं तुम्हारा खात्मा कर दूँगा। वो उसके ऊपर अटैक कर देता है। ब्लेजिंग सरपेंट जिसकी वजह से डियाब्लो को एक स्नेक चारों तरफ़ से घेर लेता है। तभी डियाब्लो कैप को किसी गेंजुत्सु जैसी चीज़ में डाल देता है और एक नाइटमेयर दिखाने लगता है। वो उसको बहुत ज़्यादा डरावना नाइटमेयर दिखाता है, लेकिन उसके बावजूद कैब उससे बाहर आ जाता है। डियाब्लो कहता है हम्म तुम सच में कुछ ना कुछ तो हो ही। अगर मैंने ये चीज़ किसी और इंसान के साथ की होती तो उसका दिमाग फट चुका होता। गैब कहता है, यही तो एक रीजन है, जिसकी वजह से मुझे एक मास्टर ऑफ़ कर्सेस बुलाया जाता है। डियाब्लो कहता है, सब चीज़ बढ़िया है, लेकिन तुम्हें अपना गार्ड डाउन नहीं करना चाहिए। तभी वो ऐसा कुछ करता है कि चारों तरफ़ अंधेरा हो जाता है और हम लोगों को पता चलता है कि गैब गंजित्सु से बाहर नहीं आया था। देखो यार, वैसे तो ये एक माइंड कंट्रोलिंग स्पेल है, लेकिन मुझे उसको गंजित्सु बुलाने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ रही है। तो तुम लोग अपने हिसाब से समझ जाना। गैब डरने का नाम नहीं ले रहा होता, तभी उसके सामने एक बड़ी सी आग खुलती है। ये स्पेल वही होता है जो कि उसने साइमन के यहाँ यूज़ किया था। अगर आप लोगों को याद हो तो लेकिन इससे भी गैब को ज़्यादा असर नहीं होता। डियाब्लो कहता है ओ तो ये मेंटली इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मुझे अंदाज़ा नहीं था, लेकिन अब बहुत ज़्यादा देर हो चुकी है। कर्स ऑफ़ डार्क प्रोजेक्टाइल्स वो अटैक गैप के लगने ही वाला होता है बट तभी वो होश में आ जाता है एंड कर्स रिफ्लेक्शन का यूज़ करता है, जिसकी वजह से डियाब्लो का अटैक उसी की ओर मुड़ जाता है और उसके कनेक्ट भी हो जाता है, जिसकी वजह से डियाब्लो की छाती में कई सारे छेद हो जाते हैं और वो काफ़ी ज़्यादा घायल हो जाता है। गैप कहता है, ये तो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का डार्क मैजिक स्पेल था, मुझे पता था कि मैं तुम्हारे मेंटल रेल्म में था और इसी वजह से मैंने सही वक्त के आने का इंतज़ार किया और जैसे मुझे मौका मिला, मैंने मौके में चौका मार दिया। तभी वो उसके ऊपर एक स्पेल का यूज़ करता है एस्थेटिक्स ऑफ़ स्टिलनेस गैप बताता है, ये ऐसी मेंटल स्टेट है जिसमें एक सेकंड के ही हज़ारों पार्ट हो जाते हैं। हालाँकि बाहर की दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही सेकंड बीता होता है, बट जो भी बंदा इसके चपेटे में होता है, उसको ऐसा लगता है कि वो एक ही टाइम में ही ज़िंदगी भर के लिए फंस गया है। अब ना ही तुम ज़िंदा होगे और ना ही मरोगे। ये एक अल्टीमेट कर्स टेक्निक है, जिसको कि मास्टर ऑफ़ कर्सेस यानी कि मैंने बनाया है। और यही वो इकलौता स्पेल है, जिसकी वजह से मैं रैंक सेवन में भी बन सकता हूँ। डियाब्लो कहता है, आज ही घंटा। गैब उसको देखकर चौंक जाता है। डियाब्लो उसकी ओर अपना हाथ बढ़ाने लगता है। गैब कहता है, कैसे? डियाब्लो कहता है, उससे क्या ही फ़र्क पड़ता है। डेटोनेशन। इस स्पेल की वजह से गैब के ऊपर एक काफ़ी बड़ा सा ब्लास्ट होता है और गैब काफ़ी दूर जाकर गिरने लगता है। डियाब्लो कहता है तो चलो देखते हैं कि क्या तुम्हारी बॉडी भी तुम्हारी माइंड जितनी पावरफुल है कि नहीं। गैब को अभी भी समझ में नहीं आ रहा होता कि डियाब्लो ने उसके स्पेल को कैसे तोड़ा। डियाब्लो कहता है तो क्या तुम रेडी हो? तभी वो देखते ही देखते काफ़ी सारे स्पेल को कास्ट कर देता है। मैजिक एरो Boulder breaker, boulder bridge, chain whiplash, spark bomb, सारे सारे अटैक गैप को लग जाते हैं। और इतने सारे अटैक खाने के बाद गैप की क्या ही हालत होगी, मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता, तुम खुद ही देख लो। वो बस मरने से पहले यही कह रहा होता है, आखिरकार तुमने एस्थेटिक्स ऑफ़ स्टिलनेस को कैसे तोड़ा? डियाब्लो अपने ब्रेसलेट दिखाते हुए कहता है, क्योंकि मेरे पास ये छोटा सा आर्टिफैक्ट था, इसे कहते हैं the cell of absolute immunity. Gab कहता है, मुझे नहीं पता ऐसी चीज़ भी इस वर्ल्ड में एग्जिस्ट कर सकती है, मैं तो बस मरने से पहले एक इच्छा पूरी करना चाहता था और वो थी इस दुनिया का राजा बनना। डियाब्लो उसको लात मारते हुए कहता है, अपना मुँह का शटर बंद करो, आखिर तुमने ये कैसे सोच लिया कि तुम्हारी मौत इतनी ज़्यादा आसान होगी? तभी वहाँ पे अननेचुरल कॉजेस के गेट को खोलता है और कहता है, तुमने अपने लालच में आकर इतना बड़ा क्राइम किया है कि उसकी माफ़ी इस दुनिया में नहीं है। वैसे तुम मेरी ही गलती का नतीजा हो, इसी वजह से मुझे अपनी गलती भी सुधारनी पड़ेगी। मैं तुम्हें एक ऐसा बीइंग बनाऊँगा जो कि ना ही ज़िंदा होगा और ना ही मरा हुआ। तुम तिल तिल कर जियोगे, लेकिन तुम्हें मौत नसीब नहीं होगी। तुम अनंत काल के लिए मेरी सेवा करोगे। तभी अननेचुरल कॉजेस के गेट से काफ़ी सारी चेन्स निकलती हैं और गैप की सोल को खींचने लगती हैं। गैप अपने शरीर से अपनी आत्मा निकलते हुए देख रहा होता है और वो डियाब्लो से अपनी मौत की गुहार भी लगा रहा होता है। डियाब्लो कहता है, अब तुम्हारा नाम होगा निब्लो और यही तुम्हारी न्यू आइडेंटिटी होगी। तभी बेना होश में आ जाती है। वो आसपास देखने लगती है कि उसका डायरेक्टर कहाँ गया। डियाब्लो से कहता है, अरे तुम अपने डायरेक्टर से क्यों नहीं मिलती, तुम उसी को ही तो ढूंढ रही हो, है ना? हम लोग देखते हैं वहाँ पे एक स्केलेटन खड़ा होता है और उसी के अंदर होती है गैप की सोल। वो कहता है, मास्टर मेरा नाम है निब्लो और मैं आपकी सेवा के लिए हाजिर हूँ। मैं ही वो पहला कीड़ा हूँ जिसको कि आपने रीएनिमेट किया है। डियाब्लो बेना से कहता है, इसने तुम्हारे दस साल को नरक बना दिया था, तो इसके लिए इतनी सजा तो बनती ही है। बेना कहती है, मैं इसके बारे में श्योर नहीं हूँ। डियाब्लो उससे पूछता है, तो अब तुम क्या करने वाली हो? बेना कहती है, अभी मेरे दिमाग में सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही चीज़ चल रही है, मैं आपको अपना टीचर बनाना चाहती हूँ। डियाब्लो उससे मना कर देता है। बेना उससे रीजन पूछती है। डियाब्लो कहता है, क्योंकि तुम वल्कायरी हो। पहले के टाइम में वल्कायरीज काफ़ी ज़्यादा फियरलेस नेचर की होती थी और उन लोगों ने गॉड के खिलाफ जंग भी कर दी थी, लेकिन आखिरी में वो लोग मारे गए और मुझे ऐसा लगता है कि इस पूरी दुनिया में सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम ही एक अकेली वल्कायरी हो। बेना कहती है, तो क्या हुआ, तो आप मेरे टीचर क्यों नहीं बन सकते? डियाब्लो कहता है, क्योंकि वल्कायरीज मैजिक का यूज़ नहीं कर सकती, इसीलिए तुम्हारे ऊपर टाइम वेस्ट करने का कोई भी मतलब नहीं बनता। बेना पूछती है कि आप सही बोल रहे हैं। डियाब्लो उसके सवालों का जवाब नहीं देता। देन कुछ देर में हम लोग देखते हैं जिमी वापस एप्टन की ओर रवाना हो जाता है और वो अपने हॉर्स कैरेज में बैठा होता है और उसके साथ में एक पिंक कलर की गिलहरी भी होती है, जिसको देखने से ऐसा लग रहा होता है कि वो ही बेना है। एना और सारा बेना के साथ खेल रही होती है, जिसकी वजह से बेना को काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो रही होती है। वो चिल्ला रही होती है, मास्टर मुझे बचा लीजिए, बट जिमी उसको इग्नोर कर रहा होता है। देन थोड़ी देर बाद हम लोग देखते हैं वो लोग एप्टन पहुँच चुके होते हैं एंड जिमी एक मॉम शियर्स अपने फादर से नौ साल बाद मिलती है, जिसकी वजह से दोनों ही काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। उन सबको देखकर डियाब्लो सोच रहा होता है, हालाँकि मैं भी इसी फैमिली का हिस्सा हूँ, लेकिन फिर भी मैं वो इमोशंस महसूस नहीं कर पाता हूँ जो कि ये लोग करते हैं। कभी कभी तो मुझे अपने ऊपर गुस्सा भी आता है। मैं इतने सालों तक बंद था और उतने टाइम के बीच में सिर्फ़ और सिर्फ़ मेरे पास एक ही फीलिंग थी, जो थी रिवेंज की फीलिंग।
और मैं ये मानता हूँ कि इमोशंस हम लोगों को कमज़ोर बनाते हैं, क्योंकि उनकी वजह से लोगों की सोचने समझने की क्षमता खत्म हो जाती है। सारा अपनी मॉम को रोता हुआ देखकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। उसको ऐसा लग रहा होता है कि उसकी नाना जी ने ही उसकी मम्मी को रुलाया है। इसी वजह से वो कहती है, मैं आपसे नफरत करती हूँ, जिसकी वजह से उसके नाना को काफ़ी ज़्यादा बुरा लगता है। जिमी उसको समझाता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। उसके नाना कहते हैं, सो तुम जिमी हो, है ना? मैं तुमसे काफ़ी लंबे समय से मिलना चाहता था। जिमी कहता है, मैं भी। उसका नाना कहता है, मुझे ये देखकर खुशी हुई कि तुम मुझसे नफरत नहीं करते हो। जिमी कहता है, आखिर आपसे नफरत करने का कारण ही क्या है? और वैसे भी, आप तो हमारी मॉम के फादर हो तो मैं आपसे नफरत कैसे कर सकता हूँ? उसकी बातें सुनकर उसका नाना काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और जिमी को काफ़ी ज़ोर से गले लगा लेता है। जिमी सोच रहा होता है ओ तो मुझे अब समझ में आया, मेरी मॉम की ये आदत पुश्तैनी है। देन थोड़ा टाइम बीत जाता है। हम लोग देखते हैं जिमी के नाना जी उसकी मॉम से जिमी की तारीफ़ कर रहे होते हैं। वो कहते हैं, जिमी के अंदर काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है। हालाँकि मैं सिर्फ़ और सिर्फ़ रैंक फोर का ही मेज हूँ, लेकिन फिर भी मैं अपनी आँखों से उसके पोटेंशियल को साफ़ साफ़ देख सकता हूँ। और वो समय ज़्यादा दूर नहीं है, जब पूरी की पूरी दुनिया ही जिमी के आगे पीछे घूमेगी। क्या तुम मेरा मतलब समझ रही हो? जब ये सब होगा तो काफ़ी सारी वे लोगों की नज़र भी उसके ऊपर जाएगी। एंड मैं और एलवेल्टन हमेशा के लिए उसके साथ नहीं रह सकते। मॉम कहती है अच्छा तो आपने वो आर्टिफैक्ट उसको इसी वजह से दिया था। वो कहता है हाँ हालाँकि वो एक परफेक्ट शील्ड नहीं है, लेकिन फिर भी वो उसको काफ़ी सारे अटैक से बचा के रखेगी। उसकी मॉम बताती है, मुझे तो अभी सबसे ज़्यादा एडवेल्टन की ही चिंता हो रही है, क्योंकि मैंने ये सुना है कि उन्होंने हाल ही में ही अपना एक और नया एनिमी बना लिया है, जो कि है ऑर्डर ऑफ़ जेनिथ। उसका नाना बताता है हाँ मुझे पता है कि वो कितने ज़्यादा खूंखार हैं, उनके अंदर इंसानियत नाम की चीज़ नहीं बची है। वो लोग फेथ इन पीरो के भी हाथों के पीछे पड़ चुके हैं और उसको जड़ से मिटाने के लिए लगे हैं। देन तभी सीन चेंज होता है। हम लोग देखते हैं बेना काफ़ी आराम से सो रही होती है। तभी वहाँ पर जिमी आ जाता है। उसको देखकर उसे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। वो कहता है, तुम आखिर ह्यूमन फॉर्म में क्या कर रही हो? मैंने तुम्हें वापस से ट्रांसफॉर्म होने से मना किया था, है ना? बेना रोते हुए कहती है, आपको नहीं पता कि जब भी मैं उस फॉर्म में रहती हूँ तो मुझे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। जिमी कहता है तो क्या होगा जब सब लोग तुम्हें देख लेंगे और उनको पता चलेगा कि तुम एक Dark mage हो तो, तो तुम्हें खाई से धक्का दे देंगे, या हो सकता है तुम्हें वो ज़िंदा ही जला दें। वो काफ़ी ज़्यादा डर जाती है और वापस से गिलहरी में ट्रांसफॉर्म हो जाती है। जिमी वहीं पे टेबल पे एक नेकलेस रख देता है। बेना बार बार उससे पूछ रही होती है कि वो चीज़ क्या है, बट वो उसको पीट कर शांत करा देता है, क्योंकि उसको भी नहीं पता होता कि ये क्या है। और हम लोग समझ जाते हैं कि ये वही चीज़ है जो कि इसके नाना ने इसे दिया था। जिमी कहता है, मुझे ये तो पता है कि ये किसी तरीके का आर्टिफैक्ट है, लेकिन आखिर इसका काम क्या है वो मुझे नहीं पता। तभी उसको एक काफ़ी पावरफुल प्रेजेंस सेंस होती है। उसको सेंस करके डियाब्लो समझ जाता है कि वो प्रेजेंस जिसकी भी है वो बिल्कुल किलिंग इंटेंशन में खड़ा है, और तो और वो उसके मदर के रूम के बाहर से आ रही होती है। इसी वजह से वो काफ़ी ज़ोर से वहाँ से भाग जाता है और अपने मदर के रूम की तरफ़ जाने लगता है। उसको अपनी मदर की काफ़ी ज़्यादा फ़िक्र हो रही होती है। इसी वजह से वो अपनी स्पीड काफ़ी ज़्यादा बढ़ा लेता है और वो एक झटके में ही वहाँ पर पहुँच जाता है। वो देखता है कि उसके सामने एक काफ़ी पावरफुल बंदा खड़ा होता है, जिसको देखकर वो समझ जाता है कि अभी के पावर्स के साथ वो उसको नहीं हरा सकता। इसी वजह से वो अपनी मॉम को यहाँ से लेकर भागने का प्लान बनाता है और एक अटैक को चार्ज करके उसके ऊपर रश कर देता है। उसका नाना भी वहाँ पर आ जाता है। वो एक फ्यूजन स्पेल का यूज़ करता है, लाइटनिंग वैक्यूम।
बट उसके अटैक से उस बंदे को कुछ भी नहीं होता। वो कहता है, ये तो बच्चों का खेल है। तभी उस अटैक को चीरते हुए उस बंदे का हाथ आता है और वो जिमी को पकड़ लेता है। जिमी सोच रहा होता है, अब मेरे पास इन सब चीज़ों से निकलने का कोई भी रास्ता नहीं है। मुझे डार्क मैजिक का यूज़ करना ही होगा। तभी वहाँ पर उसकी मॉम भी आ जाती है। उसका नाना कहता है, जिमी, मैं तुम्हारी पावर से इम्प्रेस हुआ। मुझे पूरा यकीन है कि हमारा हाउस होल्ड बिल्कुल सही हाथों में जा रहा है। उसकी मॉम जिमी पर चिल्ला रही होती है। वो कहती है, आखिर तुम ऐसे इंसान पर हमला कैसे कर सकते हो, जिससे तुम सिर्फ़ और सिर्फ़ पहली बार मिले हो? क्या मैंने तुम्हें यही सिखाया है? वो उसको लगातार डांट रही होती है। तभी वो बंदा कहता है, सियर्स, बहुत हो गया। वो मैं था जिसने ये सब सिचुएशन को क्रिएट किया। वो कहती है, मैं कुछ समझी नहीं बेरिल। बेरिल कहता है, मैंने जिमी के बारे में काफ़ी बड़ी बड़ी बातें सुनी थी, सो मैंने उसको टेस्ट कर लिया कि, कि वो बातें सही भी थी कि नहीं। इस बंदे का नाम होता है बेरिल ऑनिक्स। इसको द स्टॉर्म नाम से भी जाना जाता है। ये पूरे के पूरे किंगडम ऑफ़ सेल्डम के पाँच स्वॉर्ड मास्टर्स में से एक है। बेरिल बताता है, मैंने अपने अंदर एक ऐसा किलिंग इंटेंट क्रिएट किया जो कि सिर्फ़ और सिर्फ़ जिमी के लिए था। उसके अलावा मेरे इंटेंट को कोई भी सेंस नहीं कर सकता और जिमी मेरे पास उसी इंटेंट को सेंस करके आया था। जिमी की मॉम ये सुनकर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और कहती है, क्या? अगर मेरे बच्चे के साथ ये चीज़ दोबारा हुई तो मैं आपको इतनी आसानी से नहीं जाने दूँगी। बेरिल उससे माफ़ी माँगता है। जिमी सोच रहा होता है, इस आदमी ने एक ऐसा किलिंग इंटेंट बनाया जिसको कि सिर्फ़ और सिर्फ़ मैं ही सेंस कर सकता था और इसने मेरे फ्यूजन स्पेल को भी काफ़ी आसानी से तोड़ दिया। तो इसका मतलब ये पावरफुल है, बहुत ज़्यादा पावरफुल है। वो उसे पूछता है, क्या आप कोई स्वॉर्ड मास्टर हैं? वो कहता है हाँ। उसके नाना बताते हैं, उसका नाम है बेरिल ऑनिक्स, उसको दी स्टॉर्म नाम से भी जाना जाता है। डियाब्लो बताता है, पूरे पूरे किंगडम ऑफ़ सेल्टा में सिर्फ़ और सिर्फ़ पाँच ही स्वॉर्ड मास्टर्स हैं, लेकिन उनको रैंक नहीं किया गया, क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने आपस में लड़ाई नहीं की। लेकिन ऐसा माना जाता है कि उन सब में सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है सर टेरिक्स, और सेकंड नंबर पे आते हैं मेरे फादर एल्फ वेल्टन, और ये बेरिल थर्ड नंबर पे आता है। जिमी उसके सामने सर झुकाता है और कहता है, आपसे मिलकर मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा, मेरा नाम है जिमी वेल्टन। बेरिल जिमी से कहता है, तुम्हें स्वॉर्ड चलाना सीखना चाहिए। वो कहता है, क्या स्वॉर्ड? उसकी मॉम कहती है, जिमी ऑलरेडी मेज के पाथ पर चल रहा है। बेरिल कहता है, मुझे ये चीज़ पता है, लेकिन अगर इसने स्वॉर्ड चलाना भी सीख लिया तो ये और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा और अपने लिमिट्स को भी तोड़ देगा, क्योंकि इसके रगों में भी वेल्टन हाउस होल्ड का खून है। जिमी के नाना कहता है, देखो बेरिल, मुझे पता है तुम एक स्वॉर्ड मास्टर हो, इसी वजह से जो भी तुमने उसको बोला होगा वो कुछ सोच समझ के ही बोला होगा, लेकिन मेरे हिसाब से जिमी का मैजिकल पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है। वो इतना ज़्यादा है कि वो पूरी पूरी हिस्ट्री में स्ट्रॉन्गेस्ट मेज बन सकता है। बेरिल कहता है, मुझे पता है कि जिमी कितना ज़्यादा पावरफुल बनेगा और मुझे पूरा यकीन है कि वो आगे चलकर लेजेंडरी रैंक नाइन मेज भी बनेगा। और तो और इसके बारे में एक कहावत भी काफ़ी ज़्यादा चल रही है कि जिमी वेल्टन जितनी बार भी सांस लेगा वो हर एक सांस के साथ पावरफुल होता रहेगा। लेकिन ये चीज़ तलवारबाजी के ऊपर लागू नहीं होती। स्वॉर्डमैनशिप सीखने का सिर्फ़ और सिर्फ़ एक ही टाइम होता है और अगर एक बार वो टाइम हाथ से निकल गया तो आप कभी भी उसको नहीं सीख सकते।
डियाब्लो सोच रहा होता है स्वॉर्ड हाँ ये सुनने में उतना भी बुरा नहीं लगता है, लेकिन मैं इसको सीखने के बारे में बाद में सोचूँगा। सबसे पहले मुझे वापस उतने पावरफुल तो होना ही है, जितना मैं प्रीवियस लाइफ में हुआ करता था। देन तभी सीन चेंज होता है। हम लोग देखते हैं डियाब्लो को, जो कि गार्डन में टहल रहा होता है। वो कहता है, ये बेले हाउस रोड का गार्डन तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। बिल्कुल वैसे ही जैसे लोग इसकी तारीफ़ किया करते हैं। वो बस ब्रिल के ही बारे में सोच रहा होता है। वो कहता है, जब सर्पिल मेरे सामने खड़े थे तो मुझे उनको देखकर ऐसा लग रहा था कि मेरे सामने एक चट्टान खड़ी है और मुझे उनकी बातें काफ़ी हद तक समझ भी आ गई हैं। मेरी किस्मत अच्छी थी कि मैंने मारा ब्रीथिंग को सीखा और मुझे जेम ऑफ़ लाइफ भी मिल गया। एंड अभी मेरे पास मेरा एक आर्टिफैक्ट भी है, the seal of absolute immunity. लेकिन ये मेरे लिए काफ़ी नहीं है। एक वक्त वो भी आएगा जब मेरा ग्रोथ रेट काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा और वो वक्त जल्दी ही आने वाला है। अभी मैं रैंक सिक्स का हूँगा, बट जैसे ही मैं रैंक सेवन पे पहुंचूँगा तो मेरी ग्रोथ की स्पीड भी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी। यही एक लेवल होता है जिसमें लोग आपको आर्क मेज का दर्जा दे देते हैं और एक आर्क मेज बनने के लिए सिर्फ़ और सिर्फ़ रैंक ही ज़रूरी नहीं है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बहुत ही ज़्यादा मैटर करती हैं, लेकिन इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं मेज के तौर पे कितना ज़्यादा पावरफुल हो जाऊँ, क्योंकि मैं उन गॉड्स को अपने पुराने मेथड से नहीं हरा सकता, उन मेथड से जिनसे मैं पहले ही हार चुका हूँ। और मुझे ब्रिल की ही वजह से ये सब चीज़ें एहसास हुई। अब मुझे और भी ज़्यादा ताकतवर होने की ज़रूरत है। और हाँ, मुझे ऐसा भी लगता है कि ब्रिल और मेरे मॉम के बीच में कुछ ना कुछ तो अजीब है। वो एक नदी के किनारे में बैठा होता है, तभी उसके अंदर से काफ़ी बड़ा मॉन्स्टर निकल आता है। वो मॉन्स्टर डियाब्लो के ऊपर अटैक भी कर देता है, बट डियाब्लो बैरियर का यूज़ करता है और उसके अटैक से बच जाता है। देन वो उसके ऊपर अटैक करने जा ही रहा होता है, बट वो किसी वजह से रुक जाता है। वो देखता है अपने सामने एक इंसान को जो कि चुटकी बजाते ही उस मॉन्स्टर को, जो कि चुटकी बजाते ही उस मॉन्स्टर को खत्म कर देता है। वो डियाब्लो से पूछता है कि आप ठीक हैं? मुझे पता था कि ऑनरेबल वेल्टस यहाँ पर आए हैं, बट मैं आप लोगों से नहीं मिल पाया क्योंकि मैं किसी और काम में बिज़ी था। जिमी भी उसकी पावर को देखकर काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस होता है क्योंकि उसने एक काफ़ी बड़े मॉन्स्टर को उसकी आँखों के सामने ही चुटकी में ही खत्म कर दिया। वो बताता है कि उसका नाम है सेबल एंड वो मार्कस का एडवाइजर है। ये बात सुनकर जिमी बहुत ज़्यादा चौंक जाता है। क्या एक एडवाइजर? एक एडवाइजर इतना ज़्यादा पावरफुल कैसे हो सकता है? सेबल कहता है, लेकिन आप चिंता मत करिए, आपको मुझसे डरने की ज़रूरत नहीं है। मैं लॉर्ड मार्कस का एक वफादार सर्वेंट हूँ, इसलिए आप बिल्कुल भी टेंशन मत लीजिए लॉर्ड जिमी। जिमी कहता है, क्या तुम मुझे जानते हो? सेबल कहता है, मैंने आपको बताया तो मैं एडवाइजर हूँ, तो मुझे तो पता ही होगा ना। जिमी उससे पूछता है, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि ये डोर्क यहाँ पर क्या कर रहा है? देखो वो इस मॉन्स्टर को रेफर कर रहा होता है। सेबल कहता है, अरे ये ज़्यादा कुछ नहीं, ये तो लॉर्ड मार्कस की हॉबी है। जिमी ये बात सुनकर चौंक जाता है, हैं? ये कैसी हॉबी है? देन कुछ टाइम बीत जाता है। हम लोग देखते हैं सेबल को जो कि मार्कस से कुछ बात कर रहा होता है। मार्कस उससे कहता है, तो क्या तुम्हें और कुछ भी पता चला? वो बताता है, लोगों का ये मानना है कि ये सब काम डीमंस का है, लेकिन मेरे पास उनके लिए कोई भी सबूत नहीं है और मुझे ऐसा लग रहा है कि इन सब चीजों में डीमन किंग के फॉलोअर्स भी शामिल हैं। मार्कस कहता है, क्या फिर से इस बार मुझे भी ऐसा लगता है कि वो लोग सच में वापस आ गए हैं। सेबल बताता है, हालाँकि डीमंस की अफवाह काफ़ी जगह तक फैल गई है, लेकिन इस टाइम जहाँ पे सबसे ज़्यादा सीरियल किलिंग हो रही है, वो जगह है एप्टन। हाँ हाँ वहीं पर ये लोग हैं। मार्कस कहता है, मुझे पता है वो लोग Revenge ले रहे हैं। आज से पचास साल पहले मेरे फादर ने उनके लीडर को मार दिया था, इसी वजह से वो हम लोगों से पूरे तरीके से बदला ले रहे हैं। सेबल, इस दुनिया से वापस से डीमन को सफाया करने का समय आ चुका है और मैं तुम्हें देता हूँ इस चीज़ का ऑर्डर। सेबल, सारे डीमन किंग के फॉलोअर्स को खत्म कर दो। सेबल कहता है, बिल्कुल जैसा आप चाहें। वैसे हाँ मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया। मैं लॉर्ड जिमी से भी टकराया था, तब वो एक नदी के किनारे बैठे थे और तभी उसके अंदर से टॉर्क बाहर आ गया। Then तभी सीन चेंज होता है। हम लोग देखते हैं जिमी की मॉम को, जो कि भागते भागते जिमी के पास चली जाती है और उससे पूछती है, क्या तुम ठीक हो? तुम्हें कहीं लगी तो नहीं? जिमी कहता है, नहीं नहीं, उससे पहले सेबल ने मुझे बचा लिया था। वो उस पर गुस्सा कर रही होती है। तुम कहीं भी ऐसे उछलते उछलते मत चले जाया करो, बाहर किसी भी तरीके का खतरा हो सकता है। मार्कस कहता है, तुम चिंता मत करो, अगली बार से इसकी रक्षा मैं करूँगा। बट वो उसके ऊपर भी टूट पड़ती है। वो कहती है, ये सब कुछ हुआ भी तो आप ही की वजह से है, है ना? आप अपनी पानी के मॉन्स्टर्स को मारने वाली हॉबी तो छोड़ ही नहीं पाए। मार्कस उसको सेबल से मिलाता है। दोनों एक दूसरे को इंट्रोडक्शन देते हैं। उसकी मॉम बताती है कि मेरा नाम है शियर्स। वो उसको जिमी की जान बचाने के लिए thanks भी बोलती है। सेबल कहता है, अगर मैंने उनके बीच में इंटरफेयर नहीं भी किया होता फिर भी लॉर्ड जिमी उसको मार ही देते हैं। बट जिमी की मॉम वापस से जिमी के ऊपर चिल्लाने लगती है और ऐसे ही कुछ टाइम बीत जाता है। हम लोग देखते हैं नेक्स्ट डे का सीन, जहाँ पर जिमी एप्टन की गलियों में घूम रहा होता है, वो भी अपने भेस को बदल कर। लेकिन वो एक चीज़ नोटिस करता है कि वहाँ की गलियाँ पूरी तरीके से सुनसान होती हैं। उसको रास्ते में एक औरत दिखती है जिससे वो फेथ एंड पीरो का रास्ता पूछता है। वो उसको रास्ता बता देती है और वहाँ से जल्दी से निकल जाती है। जिमी को ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अजीब लगती है, क्योंकि आसपास के एरिया को देखकर बिल्कुल ऐसा लग रहा होता है कि यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ चल रहा है। तभी वहाँ पर किसी की आवाज़ आती है, मर्डर मर्डर, ये एक डीमन का काम है। जिमी भी ये बात सुन लेता है। वहाँ पर काफ़ी सारे लोग इकट्ठा हो जाते हैं। वो देखता है एक बंदे की डेड बॉडी को, जिसके की बॉडी से पूरे पूरे दिल को ही बाहर निकाल दिया गया होता है। वहाँ पर कुछ सोल्जर्स भी आ जाते हैं। क्या बिना दिल के एक और डेड बॉडी? हम लोगों को मार्कस को बताना ही पड़ेगा। जिमी सोच रहा होता है, इंसानों के हार्ट यूजुअली डीमंस के रिचुअल में यूज़ होते हैं और इसी वजह से सभी सभी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हो रहे हैं और इसी वजह से मेरे फैमिली मेंबर्स भी इसके बारे में मुझे नहीं बता रहे हैं। हम लोग देखते हैं वहाँ पर मार्कस के साथ सेबल और उसकी मॉम भी आ चुकी होती है। तभी सेबल जिमी को एक काफ़ी अजीब सा लुक देता है। जिमी सोच रहा होता है तो जहाँ तक ये सब पहले हाउस होल्ड से बदला लेने के लिए किया जा रहा है, लेकिन इसका मतलब तो ये हुआ कि फिर तो फेथ इन पीरो भी काफ़ी ज़्यादा खतरे में होगा। अब लगता है सच्चाई का पता मुझे खुद से ही लगाना होगा। इनविजिबिलिटी, वो अपने आप को इनविजिबल कर लेता है और वहाँ से उड़कर कहीं को निकल जाता है। हम लोग देखते हैं थोड़ी देर बाद का सीन, जहाँ पर डियाब्लो एक पेड़ के ऊपर खड़ा होता है और उसके सामने होती है फेथ इन पेरो की बिल्डिंग। साथ ही साथ उसके नीचे कुछ लोग भी होते हैं, जिनमें से एक होता है लार्स और उनके साथ ही एक और आदमी होता है जिसके अंदर से काफ़ी ज़्यादा डिवाइन पावर निकल रही होती है। जिमी उसको देखकर सोच रहा होता है, हम्म, इसको देखकर तो ऐसा लग रहा है कि ये फेथ इन पीरो की आर्क बिशॉप्स में से एक है। वो देखता है लार्स और आर्क बिशॉप आपस में बात कर रहे होते हैं। तभी आर्क बिशॉप उसको नोटिस कर लेते हैं, बट जिमी काफ़ी जल्दी से छुप जाता है। लार्स उससे पूछता है, सर क्या हुआ? आर्क बिशॉप कहता है, अरे नहीं नहीं, शायद से मैंने कोई गिलहरी देख ली थी। लार्स कहता है, अच्छा आप थोड़ा सा जल्दी करिए, मार्कस आपका वेट कर रहे होंगे। देन वो लोग मार्कस से मिलने के लिए निकल जाते हैं। जिमी सोच रहा होता है तो वो लोग मार्कस से मिलने के लिए निकल गए हैं। चलो, अच्छी बात है, क्योंकि अगर वो यहाँ पर ज़्यादा देर तक रहते तो उनको मेरी प्रेजेंस के बारे में पता लग सकता था। लेकिन अब मेरे लिए काम काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाएगा। हम लोग देखते हैं बिल्डिंग के अंदर का सीन, जहाँ पर रिकी और एना बैठे होते हैं। तभी रिकी को कुछ सेंस होता है। वो कहता है, एना, तुम यहीं पर ही रुकना, मैं जल्दी वापस आ जाऊँगा। वो वहाँ से निकल जाता है और कहता है, ये मेरी ही जगह है, तुम मुझसे छुप नहीं सकते, जिमी। जिमी छुप छुप कर उस बिल्डिंग के अंदर आ चुका होता है और वो एक जगह पर पहुँच जाता है, जिसके अंदर से काफ़ी ज़्यादा डिवाइन पावर महसूस हो रही होती है। वो कहता है, ओ तो मुझे ऐसा लगता है कि यही जगह सेंचुरी है। तभी उसके पीछे कोई हाथ रखता है। हम लोग देखते हैं वो होता है रिकी। जिमी उसको देखकर चौंक जाता है और कहता है, आखिर तुम्हें मैं कैसे दिख रहा हूँ? रिकी उसका मुँह को बंद कर देता है और कहता है, शांत रहो, नहीं तो वो लोग हमें देख लेंगे। मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हें कुछ दिखाता हूँ। हम लोग बिल्कुल शांत जगह पर जाकर बात करते हैं। हम लोग देखते हैं वो जिमी को ले जाता है आर्क बिशॉप के ऑफ़िस में। जिमी कहता है, क्या? तुम्हारी बुद्धि सटिया आ गई है क्या? ये आर्क बिशॉप का ऑफ़िस है। रिकी कहता है तो तुम शायद भूल चुके हो। आर्क बिशॉप यहाँ से बाहर गए हुए हैं और उनके अलावा उनके ऑफ़िस में जल्दी कोई नहीं आता। जिमी कहता है, वो सब तो ठीक है, लेकिन क्या तुम्हारे साथ में कुछ अजीब हुआ है? क्योंकि आखिरकार तुम मुझे देख कैसे पाए? मैं तो इनविजिबल था। रिकी कहता है, क्योंकि हम लोग लॉर्ड पीरो के एरिया में हैं। हालाँकि मेरे पास अपोस्टल की पूरी पावर्स नहीं आई हैं, लेकिन जब भी मैं इस एरिया में रहता हूँ तो मेरी पावर्स काफ़ी हद तक बढ़ जाती हैं। वैसे हाँ गॉडेस तुमसे कुछ बात करना चाहती थी तो मैं उनका मैसेज तुम्हें देना चाहता हूँ। तभी उसके अंदर से काफ़ी ज़्यादा ऑरा निकलता है और उसकी अपीयरेंस पूरी तरीके से चेंज हो जाती है। उसको देखकर ऐसा लग रहा होता है कि पीरो ने उसकी बॉडी को पोजेस कर लिया है। वो कहता है, एक काफ़ी ताकतवर डिमोनिक पावर अवेकन हो रही है। तुम्हें डार्क फॉरेस्ट की ओर जाना चाहिए, क्योंकि वही सब चीज़ों की जड़ है। तुम्हें डीमंस के फॉलोअर्स को रोकना चाहिए। उससे पहले कि देर हो जाए, तुम उस डार्क फॉरेस्ट की ओर जाओ और तुम्हें अपने लिए कुछ यूजफुल चीज़ भी मिल जाएगी। मुझ पर बस यही आसान कर दो, प्लीज़। तब रिकी नॉर्मल हो जाता है। जिमी कहता है, क्या बस खत्म? उसने बस और बस अपना मुझे काम पकड़ा दिया और मेरी बिना एक ही बात सुने यहाँ से भाग गई। रिकी कहता है हाँ क्योंकि शायद से उनका यहाँ पर आने का कोई टाइम नहीं था, लेकिन वो फिर भी मैसेज को डिलीवर करने के लिए यहाँ पर आई थी। जिमी कहता है, जो भी हो, आखिर उसने मुझसे ही मदद क्यों मांगी? क्योंकि वो पीरो के कोई बिलीवर से भी तो मदद मांग सकती थी, है ना? और मैंने आज तक किसी भी गॉड के मुँह से प्लीज़ का वर्ड नहीं सुना। रिकी कहता है, क्योंकि वहाँ पर एक ऐसी चीज़ बंद है, जिसको सिर्फ़ और सिर्फ़ तुम ही हैंडल कर सकते हो। गॉडेस ने मुझसे एक चीज़ कही थी कि मैं तुमसे एक और बात कह दूँ, वो ये है कि तुम समझ जाओगे कि मैंने तुम्हें ही क्यों चुना। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ़ यही है कि तुम उसके सक्सेसर हो, और यहाँ पे उसके का मतलब शायद से डियाब्लो से है। जिमी कहता है, क्या उसने तुमसे कुछ और भी कहा? रिकी कहता है, नहीं। डियाब्लो वहाँ से उठकर जाने लगता है। रिकी पूछता है, अगर तुम जा कहाँ रहे हो? वो कहता है, इससे पहले कि आर्क बिशॉप मार्कस के पास पहुँच जाए, मुझे वहाँ पर पहुँचना पड़ेगा। फिर मिलते हैं। देन वो वहाँ से उड़कर चला जाता है। हम लोग देखते हैं वो पहले हाउस होल्ड में आ चुका होता है। तभी उससे कोई कहता है, ओ तो तुम कहीं से वापस आ गए? और वो बंदा होता है सेबल। जिमी घबराते हुए कहता है हाँ हाँ मैं बस बाहर घूमने ही गया था। वो बात घुमाते हुए कहता है, यहाँ पे कुछ हुआ है क्या? क्योंकि कोई मुझे दिख नहीं रहा है। वो बताता है, यहाँ पे एक ऑनर गेस्ट आए हुए हैं, फेथ इन पेरो के आर्क बिशॉप सेफायरा।
वो उसे बेरिल के बारे में पूछता है। सेबल कहता है, मुझे नहीं पता कि वो कहाँ गए हैं। वैसे आप उनमें ज़्यादा इंटरेस्ट मत लीजिए। जिमी पूछता है, ऐसा क्यों? वो कहता है, मैं आपके भले के लिए ही कह रहा हूँ। वैसे हाँ जब आप बाहर अगली बार घूमने जाएँ तो आप प्लीज़ मरीन फॉरेस्ट से दूर रहिएगा, क्योंकि वो जगह काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है और वो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा क्रीपी तरीके से कह रहा होता है। हम लोग देखते हैं मरीन फॉरेस्ट का सीन, जहाँ पर चारों तरफ़ अंधेरा ही अंधेरा होता है और वहाँ पर कोई डिमोनिक एग जैसा कुछ रखा होता है। उसके पास में दो लोग खड़े होते हैं, जिनमें से एक तो जेनिथ की नाइट लग रही होती है तो उससे हम लोग ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये लोग जेनिथ के लोग हैं। उनमें से एक बंदा अंडे से बात कर रहा होता है, तुम चिंता मत करो, तुम जल्दी यहाँ से बाहर निकलने वाले हो और जब तुम इससे बाहर निकलोगे तब हमारा मिशन पूरा हो जाएगा। उसे के अंदर होता है डिमोनिक एंटिटी एंड एपिसोड खत्म होता है यहीं पर। सो, आप लोगों को क्या लगता है उस एग के अंदर कौन से तरीके का डीमन है जिसको जेनिथ के लोग आज़ाद करवाने के लिए तुले हुए हैं? चलो उसका तो पता चलेगा नेक्स्ट एपिसोड में। सो, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। You are watching Anime Nexus, signing out.